आज की डेट में जब हम ऑब्जर्व करते हैं पूरे विश्व के सिचुएशन को, खास करके सुरक्षा के नज़र से, तो एक चीज़ तो ज़रूर तय हो जाती है कि बहुत सारे एरियाज़ हैं जहां पर भारत को इस समय अपनी सुरक्षा को मजबूत करने की आवश्यकता है। आज के इस वीडियो में चर्चा ये रहेगी कि जो हाल ही में हमारी केंद्र सरकार है उसकी क्या नीति होनी चाहिए खास करके भारत की सुरक्षा को लेके। सुरक्षा आज जब हम बात करते हैं तो हमें तीन जगह पर खास अपना फोकस करना है। सबसे पहली चीज़ है कि हमारे लिए आज विश्व तौर पर स्ट्रेटेजिक चैलेंजेस हैं, ऑपरेशनल चैलेंजेस हैं और तीसरा टैक्टिकल चैलेंजेस हैं। ये तीनों चैलेंजेस क्या हैं, इनको कैसे टैकल करें, इसको आज समझाने के लिए मैं आपके लिए पांच उदाहरणों का प्रयोग करूंगा। सबसे पहली चीज़ ये है कि भारत को पावर प्रोजेक्शन की कैपेबिलिटी बनाने की आवश्यकता सबसे ज़रूरी है। पावर प्रोजेक्शन की कैपेबिलिटी का मतलब यहाँ पर यह हुआ कि जब हम बात करते हैं पूरे के पूरे विश्व तौर पर ओशनिक लेवल पर एक कैपेसिटी की, तो भारत को शक्ति प्रदर्शन करने की जो आवश्यकता है वो होगी दो तरीके से पूरी। एक, सबसे पहले सबमरीन्स का एक्विजिशन डेवलपमेंट करके और दूसरा एयरक्राफ्ट कैरियर्स के थ्रू। अब सबसे बड़ी बात यह है कि एक मरीन लेवल पर, ओशनिक लेवल पर शक्ति प्रदर्शन की आवश्यकता भारत को क्यों है? क्योंकि आज अगर आप भारत के आसपास के देश देखें, खास करके मैरीटाइम लेवल पर, तो उसमें जो चीन की हरकतें हैं, चीन की गतिविधियां हैं, वो चाहे साउथ चाइना सी से लेके इंडियन ओशन तक हो या वो बे ऑफ बंगाल से लेके अरेबियन सी तक हो, इस पूरे के पूरे पर्शियन गल्फ से लेके जितना भी साउथ चाइना सी से लेकर आगे पैसिफिक ओशन तक का जो एक पूरा स्ट्रेटेजिक स्पेस है, जिसको अमेरिका एक शब्द का प्रयोग करके बोलती है द इंडो पैसिफिक, इस जगह पर चीन की जो गतिविधियां बढ़ रही हैं, यहाँ पर भारत को अपनी शक्ति प्रदर्शन बढ़ानी होगी, क्योंकि इंडियन ओशन भारत का एक स्ट्रेटेजिक लेक है, स्ट्रेटेजिक तालाब है। इस स्ट्रेटेजिक तालाब में यदि भारत ने शक्ति प्रदर्शन नहीं किया तो चीन ये स्पेस को कैप्चर करेगा। और दो चीजें मैंने आपको बता दी कि भारत को शक्ति प्रदर्शन करने के लिए सबमरीन लेवल पर उसका एक्विजिशन और डेवलपमेंट बहुत फास्ट पेस करना होगा, और दूसरी सबसे बड़ी चीज कि भारत को एयरक्राफ्ट कैरियर्स के द्वारा अपने एयरक्राफ्ट कैरियर्स को हम इंडिजिनसली भी मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, उनका आज की डेट में शक्ति प्रदर्शन के तहत इंडियन ओशन में उनको घुमाना, ताकि इससे चीन को एक मैसेज जाए कि भारत अपने स्ट्रेटेजिक तालाब को छोड़ेगा नहीं आपके लिए। दूसरी चीज, आज अगर आप ग्लोबल लेवल पर देखें तो हाल ही में इजराइल जो है उसके ऊपर जिस प्रकार का आक्रमण किया हमास ने, जिस प्रकार का आक्रमण आज की डेट में ईरान, हिजबुल्लाह, हूतीज ये लोग कर रहे हैं, इससे एक चीज़ तो तैयार बिल्कुल हमारे सामने बैठती है कि एयर डिफेंस एक ऐसी चीज़ है जो दूसरे देश कभी भी एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। आज अगर इसराइल के वैरियों ने इसराइल के एयर डिफेंस को तोड़ा है और उसको तोड़ के इसराइल का आयरन डोम फेल करके पिछले साल सात अक्टूबर को जो अटैक किया उसके ऊपर, अगर ऐसी परिस्थिति कल के भारत के ऊपर आ जाए तो भारत को ये चीज़ समझने की आवश्यकता है कि उसको अपना एयर डिफेंस पूरा का पूरा रीइंफोर्स करके उसको चेंज करना होगा। क्योंकि हमें आज ये समझना है कि पाकिस्तान ड्रोन का प्रयोग कश्मीर में कर रहा है, पाकिस्तान ड्रोन का प्रयोग पंजाब में ड्रग्स फेंकने के लिए करता रहा है और कर रहा है, करता रहेगा आगे भी। और हाल ही में पाकिस्तान ने हमारे जो रेगिस्तान वाला इलाका है, राजस्थान के साथ जो उसका डटा बॉर्डर है, इंटरनेशनल बॉर्डर, वहाँ पर भी उसने अब ड्रोन का प्रयोग करना चालू कर दिया है। अभी तक जितना भी कश्मीर में ड्रोन का प्रयोग पाकिस्तान कर रही थी, उसको टैकल करने के लिए भारत की सेना वहाँ पर लगी हुई थी। भारत की सेना के पास शक्तियाँ हैं उस ड्रोन वॉरफेयर को निगेट करने की। लेकिन चैलेंज को समझिए कि आज भारत की जो बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, जो पंजाब के बॉर्डर पे है, राजस्थान के बॉर्डर पे है, ये नाकाम क्यों हो रही है ड्रोन्स को रोकने के लिए? क्योंकि इसके पास एंटी ड्रोन टेक्नोलॉजीज नहीं है। इससे सबसे बड़ा चैलेंज ये इमर्ज करता है कि आने वाले टाइम में हमें हमारी जो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस हैं, जैसे कि बीएसएफ है, इसको ये कैपेबिलिटी दिलवाने की आवश्यकता है। हमारे यहाँ पर एक central armed police force ITBP Indo Tibetan border police भी है। कल को चीन ने लद्दाख के इलाके में अगर ड्रोन्स का प्रयोग करना चालू कर दिया सर्वे करने के लिए, तो उसके लिए भी आईटीबीपी को ट्रेन करना होगा। तो भारत को जो दूसरे लेवल पर अपनी चीज को मजबूत करना है वो है एयर डिफेंस। इसराइल का एग्जाम्पल हमारे सामने है, पाकिस्तान की हरकतें हमारे लिए उदाहरण हैं। भारत के लिए इस समय सरकार की सबसे बड़ी अगर रणनीति किसी चीज पर होनी चाहिए तो वो होनी चाहिए कि आर्म्ड फोर्सेस से लेकर सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस तक हम किस तरीके से इस पूरे प्रोसेस को मैनेज करें कि हमारे यहाँ पर ड्रोन वॉरफेयर का कोई खतरा ना आए। तीसरे पॉइंट पर अगर चलें तो वो दूसरे पॉइंट से ही रिलेटेड है। आज भारत को एक इंटीग्रेटेड ड्रोन मिसाइल फोर्स बनाने की आवश्यकता है। सरकार को ये कदम बहुत ज़रूरी उठाना पड़ेगा, क्योंकि अब आप पिछले पॉइंट से अगर रिलेट करते हैं तो मैंने आपको बताया कि इंडियन आर्मी आज एंटी ड्रोन वॉरफेयर के टैक्टिक्स को जानती है, लेकिन इंडियन आर्मी ओवर कैपेसिटी के ऊपर काम कर रही है। इसका मतलब यह है कि इंडियन आर्मी ऑलरेडी अपनी कैपेसिटी के सरप्लस कैपेसिटी पे काम कर रही है, उसके पास चैलेंजेस कम नहीं है। इसी रीजन से एक स्पेशलाइज्ड फोर्स जो कि होगी भारत की इंडियन आर्मी की इंटीग्रेटेड ड्रोन मिसाइल फोर्स, ये भारत को एक फोर्स क्रिएट करने की आवश्यकता है। ये अगर फोर्स क्रिएट हो गई तो आप समझिए कि इस फोर्स में भारत की आर्मी से, नेवी से, एयरफोर्स से कंबाइंड लेवल पर लोग आएंगे, एक थिएटर कमांड टाइप का अप्रोच बनेगा। और अगर भारत की सरकार चाहे और अगर गृह मंत्रालय में और हमारे रक्षा मंत्रालय के बीच में एक अच्छा कोलैबोरेशन हो जाए, जिसके होने के चांसेस बहुत कम है क्योंकि दोनों अपनी अक्कड़ में और अपनी ही धुन में रहते हैं, लेकिन अगर एक अच्छा कोलैबोरेशन देश के हित में हो जाए और अपनी इन आपस की ये जो ब्यूरोक्रेसी की निटिग्रिटी है उससे ये दूर हो जाए, तो हमें central armed police forces, intelligence agencies को भी इस पूरी इंटीग्रेटेड ड्रोन मिसाइल फोर्स का पार्टनर बनाना चाहिए। क्योंकि अगर ऐसी चीज हुई तो ये एक स्पेशलाइज्ड फोर्स होगी जो कि एक low cost counter drone warfare activities भी पाकिस्तान से लेके चाइना से लेके किसी भी भारत के नेबरहुड के ऐसे देश में जहां पर इस प्रकार की कोई गतिविधि का अंजाम हमारा कोई वैरी अगर देने की कोशिश करे तो उसको मुंह तोड़ जवाब देने की कैपेबिलिटी रखेगी। चौथा और सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट ये है कि भारत की सरकार को इस समय हर हाल में रक्षा के लेवल पर, सुरक्षा के लेवल पर हमें अपने वेपन सिस्टम्स को कंप्लीटली अपग्रेड करने की आवश्यकता है। जब मैं वेपन सिस्टम्स को अपग्रेड करने की आवश्यकता बोलता हूं तो हमें सीखना है अमेरिका, रशिया और चीन से। ये तीन देश इस मोमेंट पे बहुत एडवांस्ड लेवल पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग वेपन सिस्टम्स में कर रहे हैं। भारत को अपने इन्हीं वेपन सिस्टम्स में एआई सॉफ्टवेयर्स को इनबिल्ट करना है। इसकी आवश्यकता क्यों है? इसकी आवश्यकता इस कारण से है क्योंकि अगर भारत ने मान लीजिए कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इनकॉर्पोरेट नहीं किया तो इसका सबसे बड़ा खमियाजा ये होगा कि जो फोर्स, जो वैरी है, अगर वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग करता है तो वो वैरी के पास प्रिसिशन वॉर लड़ने की क्षमता होगी। आज आप एग्जिस्टिंग टूल्स एंड टेक्नोलॉजी से precision war, precision guided munitions war लड़ सकते हो, लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के प्रयोग से वॉरफेयर में जो बदलाव आ रहे हैं, जिस प्रकार का एक error free kind of system ready हो रहा है, ये भारत की सरकार को यहां पर बनाने की आवश्यकता है। और ये पॉइंट को अगर आप ध्यान से समझें तो मैं पांचवें पॉइंट पर आऊंगा, और जो आखिरी पॉइंट है वो ये है कि भारत को एक आत्मनिर्भर डिफेंस अभियान चलाना पड़ेगा। इस आत्मनिर्भर डिफेंस अभियान में भारत को खास करके ना कि सिर्फ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सॉफ्टवेयर्स डेवलप करवा के उसको आर्म्ड फोर्सेस के अंदर इंटीग्रेट करवाने की आवश्यकता है, बल्कि भारत को आज की डेट में अपने आर्म्ड फोर्सेस के अंदर इंडस्ट्रीज को चैंपियन करने की आवश्यकता है। अब इस पॉइंट को समझिए कि आज अगर हम चीन की बात करते हैं तो उसके पास नोरिंको है, उसकी अपनी एक ऐसी कंपनी है जो विश्व तौर पर ग्लोबल की एक बहुत बड़ी आर्म्स सप्लायर है। हमारे यहाँ पर आप कहेंगे डीआरडीओ है, defence research and development organisation, लेकिन आयरॉनिकल बात यह है कि डीआरडीओ का स्ट्रेटेजिक विजन और नोरिंको का स्ट्रेटेजिक विजन बहुत अलग है। और सिर्फ नोरिंको चाइना का एक उदाहरण नहीं है, अगर आप अमेरिका के केस में देखें तो एंडविल, ये उसकी अपनी कंपनी है जो डिफेंस लेवल पर एक नेशनल चैंपियन है। अब डीआरडीओ में, एंडविल में और नोरिंको में क्या अंतर है? नोरिंको, एंडविल सिर्फ और सिर्फ डिफेंस एक्सपोर्ट्स की बात करते हैं, वो ऐसे डिफेंस प्रोडक्ट्स बनाते हैं जिसको विश्व तौर पर एक्सपोर्ट किया जाए। भारत की डीआरडीओ एक जगह पर वेपन बना रही है जिसका एक्सपोर्ट करेगी वो, दूसरी जगह पर आर्म्ड फोर्सेज के लिए वो टूथपेस्ट बना रही है, आर्म्ड फोर्सेज के लिए वो जूते बना रही है, उनके लिए मच्छर भगाने की क्रीमें बना रही है। क्या डीआरडीओ आज की डेट में डेंटल इम्प्लांट, टूथपेस्ट जैसी चीजें बनाकर साथ में कोई ऐसा काम कर पाएगी जिससे कि भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट से एक अग्रेसिव लेवल पर नोरिंको और एंडविल को टक्कर देने की परिस्थिति में रहेंगे? कभी नहीं होगा ये काम। इस समय भारत की सरकार को ये निर्णय लेना है कि भारत को एक अगर हम बड़ी शक्ति आने वाले समय में बनाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें अपने डिफेंस लेवल पर आत्मनिर्भर डिफेंस अभियान चलाना होगा, नेशनल चैंपियंस बनाने होंगे, ऐसी डिफेंस इंडस्ट्रीज का एस्टेब्लिशमेंट करना पड़ेगा जिनको स्टेट सपोर्ट करके अगले 15 से 20 साल के अंदर अंदर नोरिंको और एंडविल के टक्कर में लाके खड़ा करे। आज की डेट में चीन के नोरिंको से प्रोडक्ट्स खरीदने में लोग संकोच करते हैं, एंडविल से लोग प्रोडक्ट खरीदने में अमेरिका के संकोच करते हैं क्योंकि अमेरिका का प्रोडक्ट महंगा होता है, चीन के प्रोडक्ट की कोई लाइफस्टाइल नहीं होती, खरीद के आए पता चला घर पे हमने माचिस लगाई फूक गया, फूट गया। तो चीन के प्रोडक्ट्स की कोई ड्यूरेबिलिटी नहीं है। यहाँ पर भारत आज एक तरीके से चैंपियन कर सकता है इस चीज़ को कि वो क्वालिटी प्रोडक्ट्स बनाकर पूरे विश्व तौर पर दे सकता है। तो डीआरडीओ को एक स्ट्रेटेजिक विजन देना, डीआरडीओ को बोलना कि भाई आप ये टूथपेस्ट, मच्छर मक्खी भगाने की क्रीमें, ये सब बंद करिए बनाना। 50 साल से डीआरडीओ का नर्क इस कारण से हो रहा है। आर्मी वालों के जूते जो है वो प्राइवेट सेक्टर से भी आके आज की डेट में आप कोलेबोरेट करके उनसे खरीद सकते हो। डीआरडीओ को अपनी एनर्जी और अपने इंजीनियर्स के रिसोर्सेज को और साइंटिस्ट को वहां पर जूते बनाने के लिए नहीं रखना है। तो अगर भारत आज की डेट में इन पांच चीजों पे काम करे, पहला अगर मैं वीडियो को पूरा रिकैप करूं कि पावर प्रोजेक्शन, शक्ति प्रदर्शन, दूसरा अपने वेपन सिस्टम्स का अपग्रेडेशन जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इन्फ्यूजन, तीसरा integrated guided drone missile force, चौथा एयर डिफेंस सिस्टम का अपग्रेडेशन और पांचवा आत्मनिर्भर डिफेंस अभियान। अगर ये पाँच चीजों से आप सहमत हैं कि ये पाँच चीजों पे अगर कार्य किया जाए अगले पाँच साल एक स्ट्रेटेजिक तरीके से, तो भारत को एक ऑपरेशनल और टैक्टिकल लेवल पर, ग्लोबल लेवल पे एक एज मिलेगा। क्या आप अगर इस मेरे पाँच पॉइंट्स के एनालिसिस से सहमत हैं और क्या सरकार को ये नीति बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए इन पाँच पॉइंट्स को लेके? अगर आप सहमत हैं तो मुझे जरूर बताइएगा कमेंट्स में लिख के, और यदि आप कुछ और पॉइंट को कंट्रीब्यूट करना चाहें तो डिबेट को और एनरिच कीजिएगा कमेंट में लिख के। धन्यवाद।